আপুনি চাই আছে the morning show, মই জয়ন্ত মাধৱ গোস্বামী। আজিৰে পৰা দেশত আৰম্ভ হ'ব ইণ্টাৰনেটৰ এটা নতুন যুগৰ। ভাৰতত প্ৰথমবাৰৰ বাবে আজি মুকলি হ'ব 5G সেৱা। প্ৰধানমন্ত্ৰী নৰেন্দ্ৰ মোদীয়ে মুকলি কৰিব 5G সেৱা। 5G নেটৱৰ্কে ফ'ৰ জিতকৈ বহু গুণ বেছি দ্ৰুত গতি দিয়ে। ছুপাৰফাষ্ট ডাটা আৰু বাধাহীন ভিডিঅ' সেৱা, নেটৱৰ্ক কানেকশ্যন আৰু ফোন কলত পাব উৎকৃষ্ট সেৱা। জিঅ', এয়াৰটেল আৰু ভোডাফোন আইডিয়াই আগবঢ়াব 5G সেৱা। Three D hologram calling, metaverse অভিজ্ঞতা, অনলাইন শিক্ষাৰ ক্ষেত্ৰত আনিব যুগান্তকাৰী পৰিৱৰ্তন। ৰিয়েল টাইমত কোটি কোটি ডিভাইচৰ সৈতে ডাটা সংযোগৰ ক্ষমতা, কৃত্ৰিম বুদ্ধিমত্তাৰ সৰ্বোত্তম ব্যৱহাৰ কৰিব পাৰিব 5G সেৱাত। নিৰ্বাচিত চহৰত 5G সেৱা আৰম্ভ কৰিব মোদীয়ে। অহা বছৰলৈ সমগ্ৰ দেশতে সম্প্ৰসাৰণ কৰা হ'ব 5G সেৱা। কৃষি আৰু স্বাস্থ্য খণ্ডতো ডিজিটেল বিপ্লৱ আনিব 5G সেৱাই। এই শুভ উদ্বোধনীৰ এই অনুষ্ঠান পোনপটীয়া সম্প্ৰচাৰ এই মুহূৰ্তত আমি আগবঢ়াম। ইতিমধ্যে প্ৰধানমন্ত্ৰী নৰেন্দ্ৰ মোদী উপস্থিত হৈছে এই বিশেষ অনুষ্ঠানত। দেশৰ বাবে এক ঐতিহাসিক দিন। ইণ্টাৰনেট যুগৰ নতুন এটা দিশৰ উন্মোচন হ'ব, সূচনা হ'ব সমগ্ৰ দেশজুৰি। দেশত আৰম্ভ হ'ব ইণ্টাৰনেটৰ এক নতুন যুগৰ নতুন দিগন্তৰ। ভাৰতত প্ৰথমবাৰৰ বাবে মুকলি হ'ব 5G সেৱা। প্ৰধানমন্ত্ৰী নৰেন্দ্ৰ মোদী আৰু কিছু সময় পিছতে 5G সেৱা মুকলি কৰিব। 5G network four জিতকৈ বহুগুণ বেছি দ্ৰুতগতি, ছুপাৰফাষ্ট ডাটা আৰু বাধাহীন ভিডিঅ' সেৱা আগবঢ়াব। নেটৱৰ্ক কানেকশ্যন আৰু ফোন কলত পাব উৎকৃষ্ট সেৱা। জিঅ', এয়াৰটেল আৰু ভোডাফোন আইডিয়াই আগবঢ়াব 5G সেৱা। Three D hologram calling, metaverse অভিজ্ঞতা, অনলাইন শিক্ষাৰ ক্ষেত্ৰত আনিব যুগান্তকাৰী পৰিৱৰ্তন। ৰিয়েল টাইমত কোটি কোটি ডিভাইচৰ সৈতে ডাটা সংযোগৰ ক্ষমতা প্ৰদান কৰিব 5Gয়ে। কৃত্ৰিম বুদ্ধিমত্তাৰ সৰ্বোত্তম ব্যৱহাৰ কৰিব পাৰিব 5G সেৱাত। নিৰ্বাচিত চহৰত 5G সেৱা আজি আৰম্ভ কৰিব প্ৰধানমন্ত্ৰী নৰেন্দ্ৰ মোদীয়ে আৰু অহা বছৰলৈ সমগ্ৰ দেশতে সম্প্ৰসাৰণ কৰা হ'ব 5G সেৱা। কৃষি আৰু স্বাস্থ্য খণ্ডতো ডিজিটেল বিপ্লৱ আনিব 5G সেৱাই। এক ঐতিহাসিক ক্ষণ, এটা ঐতিহাসিক দিন আৰু কিছু সময় পিছতেই প্ৰধানমন্ত্ৰী নৰেন্দ্ৰ মোদীয়ে মুকলি কৰিব 5G সেৱা।
हमारा जो नेटवर्क है उसमें हमने 12 करोड़ की कैपेसिटी इस टेक्नोलॉजी के साथ लगाई है, रेडियो से लेकर जो 44 डेटा सेंटर्स के अंदर आज लाइव है और इसी से हम लॉन्च कर रहे हैं।
जो टेलीकॉम ऑपरेटर्स हैं उनके साथ बातचीत करते हुए उनसे वो जानने की कोशिश कर रहे हैं कि किस तरह से उन ऑपरेटर्स के जरिए 5G service की शुरुआत होगी।
और जैसा कि हमने कहा कि बीते दिनों ही केंद्रीय मंत्री अश्विनी वैष्णव ने यह कहा था कि पहले फेज में देश के 13 शहर जहां की 5G कनेक्टिविटी की शुरुआत की जाएगी, उन 13 शहरों हम आपको जानकारी दे दें, अहमदाबाद, बेंगलुरु, चंडीगढ़, चेन्नई, दिल्ली, गांधीनगर, गुरुग्राम, हैदराबाद, जामनगर, कोलकाता, लखनऊ, मुंबई और पुणे में इस सर्विस की शुरुआत की जाएगी। आप इन तस्वीरों में जियो की सर्विस को देख सकते हैं और तमाम जो बारीकियां हैं उनको जियो के अधिकारी प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी को समझाते हुए कि किस तरह से ये 5G सर्विस, जो कि एक बहुत ही क्रांतिकारी सर्विस के तौर पर माना जा रहा है, एक रिवॉल्यूशनरी सर्विस होगी जिसके ज़रिए आज तक हम जो एक्सपीरियंस करते आ रहे हैं 2G, 3G, 4G, उससे कहीं ज़्यादा ये फास्ट और इसकी जो तमाम जो खूबियां हम आपको आगे बताएंगे। और केंद्रीय मंत्री की तरफ से, वैश-, अश्विनी वैष्णव की तरफ से ये भी कहा गया कि अगले 2 से 3 वर्षों में 5G सर्विस देश के हर हिस्से में पहुंच जाएगा। और उन्होंने ये भी कहा कि हम ये भी सुनिश्चित करेंगे कि इसकी कीमत जो है वो कम रहे। हम जानते हैं कि हमारा जो दूरसंचार उद्योग है वो 5G सेवाओं के विस्तार के लिए शहरी और साथ-साथ ग्रामीण दोनों क्षेत्रों पर ध्यान केंद्रित कर रहा है और पहले फेज के बाद छोटे शहरों को भी इस सेवा से जोड़ा जाएगा। आज का दिन बहुत ही महत्वपूर्ण और आप लगातार इस कार्यक्रम को देखते रहिए क्योंकि आज बहुत सारी अहम जानकारी आपको मिलने वाली है। हम आपको बताएं, 117 करोड़ से अधिक दूरसंचार उपयोगकर्ता, उपभोक्ता और हमारे देश में 82 करोड़ से अधिक इंटरनेट के जो कंज्यूमर हैं, जो ग्राहक हैं, उनके साथ भारत डिजिटल उपभोक्ताओं के लिए सबसे अधिक तीव्र गति से वृद्धि करते हुए वैश्विक बाजारों में से एक है। यहाँ पे हमने जैसे बताया आपको 117 करोड़ से अधिक दूरसंचार उपयोगकर्ता हैं और 82 करोड़ से अधिक इंटरनेट ग्राहकों के साथ वैश्विक बाजार में सबसे तीव्र गति से आगे बढ़ने वाला, वृद्धि करने वाला भारत एक है। और एक संस्था है मैकिन्से, उन्होंने 2019 में एक अध्ययन किया था और उसके मुताबिक भारत दूसरी सबसे अधिक तीव्र गति से डिजिटलीकरण करने वाली इकोनॉमी है, अर्थव्यवस्था है।
आज इंडिया मोबाइल कांग्रेस की भी शुरुआत हो चुकी है और इसी कार्यक्रम में प्रधानमंत्री 5G service की भी शुरुआत करने वाले हैं। 5G पांचवी पीढ़ी का एक मोबाइल नेटवर्क है और जैसा कि हम सभी जानते हैं कि देश में 1G, फिर 2G, फिर 3G और 4G network के बाद एक नया वैश्विक वायरलेस ये एक मानक है 5G। 5G के जो हाई बैंड स्पेक्ट्रम है उसमें जो इंटरनेट की जो स्पीड है उसकी गति का परीक्षण 20 गीगाबाइट प्रति सेकंड के रूप में किया गया। आप समझ सकते हैं कितने स्पीड इसकी, इसकी गति होगी 5G में। 20 जीबीपीएस के रूप में इसको, इसका परीक्षण किया गया है। अगर इसी के मुकाबले 4G service की बात करें तो अधिकांश मामलों में 4G में जो अधिकतम इंटरनेट की डेटा की स्पीड है वो 1 जीबीपीएस दर्ज की गई है। तो 4G में हम और आप इन दिनों 1 जीबीपीएस की स्पीड को एक्सपीरियंस करते हैं, लेकिन 5G service के आ जाने के बाद से हम 20 गुना ज़्यादा स्पीड को एक्सपीरियंस कर पाएंगे। 20 जीबीपीएस गीगाबाइट प्रति सेकंड के स्पीड में हमें वो सुविधा मिल पाएगी। दूरसंचार क्रांति के लिहाज से आज का दिन बहुत ही महत्वपूर्ण, और न सिर्फ दूरसंचार के लिहाज से बल्कि इसके और क्या कुछ यूजेस हैं। हम जानते हैं कि इन दिनों इंडस्ट्रियल रिवॉल्यूशन 4.0 का ज़माना है, चौथी औद्योगिक क्रांति चल रही है और इस क्रांति में internet of things, cloud, big data, artificial intelligence और एज कंप्यूटिंग के साथ-साथ ये जो 5G तकनीक है, प्रधानमंत्री इसका एक्सपीरियंस करते हुए इस सर्विस का, 5G service का और इस, इनका प्रयोग इंटरनेट, इंटरनेट ऑफ थिंग्स की बात की जाए या फिर क्लाउड की बात की जाए, big data, artificial intelligence, edge computing के साथ 5G चौथी औद्योगिक क्रांति का एक बहुत ही महत्वपूर्ण प्रवर्तक हो सकता है। अलग-अलग क्षेत्रों में इस 5G service का उपयोग किया जाएगा, फिर चाहे वो हेल्थ सेक्टर की बात हो, मोबाइल बैंकिंग की बात हो, इन तमाम क्षेत्रों में डिफेंस की बात हो, फिनटेक कंपनियों की बात हो, रिसर्च एंड डेवलपमेंट की बात हो, इन तमाम क्षेत्रों में 5G service का डायरेक्ट इम्पैक्ट पड़ेगा।